कि अक्षरा प्रेग्नेंट थी तीन महीने की कि अक्षरा प्रेग्नेंट थी तीन महीने की।
पवन सिंह के बच्चे की माँ बनने वाली हैं।
जी।
मतलब आप तो शादी से पहले बहुत खुश हुई क्योंकि पता लगा होगा कि यार हमारी शादी उस स्टार से हो रही है जिसके लाखों करोड़ों लोग चाहने वाले हैं तो खुश खुशी तो हुई होगी।
नहीं। मतलब साला ऐसा पहला बार हम सुन रहे हैं कि कोई नॉर्मल इंसान का जब शादी हो रहा है किसी बड़े स्टार से तो उस नॉर्मल इंसान को बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ रहा है। कोई एक्साइटेड नहीं था कि ज्योति सिंह का शादी पवन सिंह से हो रहा है। मतलब ये थोड़ी सी भी एक्साइटमेंट वाली बात नहीं है भाई। मतलब एक नॉर्मल इंसान से शादी हो रहा था ज्योति सिंह का, ऐसा वो रिएक्शन कर रहे हो। लेकिन इस इंटरव्यू में ज्योति सिंह पवन सिंह के लिए क्या क्या नहीं बोल दी। मतलब समझ लीजिए कि एक दूसरा विवाद अब खड़ा हो जाएगा भाई। क्या क्या कहती है आपको पता है?
कि अक्षरा प्रेग्नेंट थी तीन महीने की।
कहती है पवन सिंह का बच्चा अक्षरा सिंह के पेट में तीन महीने का, तीन महीने से पल रहा था। अक्षरा सिंह प्रेग्नेंट थी। अक्षरा सिंह पवन सिंह के बच्चे की मां बनने वाली थी और पवन सिंह पिता बनने वाले थे। खैर, ये न्यूज़ सनसनीखेज खुलासा तो किया ही, लेकिन ये उन लोगों के ऊपर तमाचा भी है जो ये कहते हैं कि पवन सिंह बाप नहीं बन सकता है है ना? क्योंकि अगर ये सही है तो फिर तो भाई पवन सिंह बाप भी बन सकता है और तुम्हारा भी बाप बन सकता है। जो लोग ये बोलते हैं कि पवन सिंह बाप कभी नहीं बन सकता है। बाकी इस औरत का इंटरव्यू में मतलब ऐसा ऐसा बात कि शादी होने के बाद एक महीने तक पवन सिंह हमसे दूर थे, अक्षरा सिंह के साथ में हमेशा रहते थे। जो पूरा एक महीना बीता शादी वाला, शादी के बाद का, वो पूरा का पूरा एक महीना अक्षरा सिंह के साथ पवन सिंह रहते थे।
वो एक महीने तक अक्षरा सिंह के साथ ही थे।
मतलब बताइए तो भाई, अभी फ़िलहाल जब तलाक की बात चल रही है तभी इस मैडम को ये सब बोलना ज़रूरी है, क्योंकि इन सब चीज़ों को वायरल जो कराना है, वो जज के कान में दौड़ाना जो है कि हमारा हस्बैंड कैसा था, तो जल्दी से जल्दी हमको पैसा दिलवा के और हमको तलाक दिलवा दिया जाए, बस इसका इतने चाहत है। और ऊपर से जो ये कह रही है कि अक्षरा सिंह के पेट में तीन महीने का बच्चा था पवन सिंह का, तो इससे तो अक्षरा सिंह का भी भन्ना उठ जाएगा भाई। लेकिन अक्षरा सिंह को भन्नाने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अगर अक्षरा सिंह खुद ये बात बोली है तब तो भाई गुस्सा होने का कोई ज़रूरत नहीं है, कंट्रोवर्सी करने का भी कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये ज्योति सिंह कह रही है कि इसका कॉल रिकॉर्डिंग तक रखी हुई है। अक्षरा सिंह वाला जो बात हुआ था इन लोगों के बीच में, उसका कॉल रिकॉर्डिंग ज्योति सिंह के पास मौजूद है और ये इंटरव्यू में साफ साफ कहते दिख रही हैं ज्योति सिंह। तो ये भड़काऊ बयान जो है, हो सकता है कि पवन और अक्षरा और ज्योति सिंह का एक कंट्रोवर्सी फिर से ला दे। बाकी ये इंटरव्यू ज्योति सिंह का आप लोगों को कैसा लगा, आप अपना राय कमेंट सेक्शन में ज़रूर दें। बाकी मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, प्रणाम, जय मगध, जय बिहार।